हाँ इतना जरूर है कि थोड़ा सा गाड़ी जरूर धीमी चलाइएगा अपने पासवर्ट थोड़े से जरूर से क्यों रखेगा लेकिन गुरू चुकी केंदर में हैं जिनके यहां पर संतान नहीं है उनको संतान का सुख मिल सकता है क्योंकि यहां पर शणी सप्तम को देखे है कि उनके लिए साल 25 कैसा रहेगा उनकी आये कैसी रहेगी उनका कारोबार कैसा रहेगा नोकरी कैसी रहेगी क्या प्रमोशन मिलेगा रिलेशन्शिप है तो कैसा रहेगा नहीं है तो क्या रिलेशन्शिप कहीं पर बनेगा क्या शादी होगी जिनके यहां पर संतान नहीं है उनको संतान की दरकार है उमीद है क्या संतान होगी अवराल उनकी हेल्थ कैसी रहेगी इन सारे स्वालों के जवाब जो है वो जोतिश में मिलते हैं और इस वीडियो में हम यहां पर यह चर्चा करेंगे कि मीन राशी के जातकों के लिए साल दोजर पच्चिस क्या लेकर आ नहीं होता क्योंकि राहु के तू नॉर्मली डेड़ साल बाद राशी बदलते हैं शनी धाई साल बाद राशी बदलते हैं गुरू का गोचर जो है वो एक साल बाद होता है यानकि गुरू तो हर साल राशी बदलेते हैं जैसे राहु के तू के केस में 2024 में हुआ कि राहु 23 अक्तूबर में हुआ था शनी का भी इससे पहले गोचर हुआ लेकिन शनी का गोचर भी 2024 में नहीं हुआ अब 2025 में शनी भी राशी बदलेंगे राहू के तू भी बदलेंगे और गुरू भी बदलेंगे शनी समय के कारक है गुरू बलेसिंग के कारक है राहू के तू के इन ग्रहों का गोचर कैसा रहेगा फिलहाल आपके सामने जो कुंडली लगी हुई है एक जन्वरी की आप देख सकते हैं कि शनी आपकी कुंडली में यहां पर बारवें भाव से गोचर कर रहे हैं इसका मतलब यह है कि आपके उपर शनी की साड़े साती की पहली ढहिया चल र रखिये चार आठ बारा यानि की करक वरिष्चिक और मकर मीन जो राशिया है यह जलतत्व की राशिया होती है शनी यहां पर बहुत ज़्यादा जो है वो असर नहीं करते हैं अपनी साड़े साती में हाला कि उनकी दृष्टी का असर जरूर होता है लेकिन बहुत उला आशी में गुरु गोचर कर रहे है यहां पर यह भाव जो है वो तीसरा है यह आपको इंडिकेट हो रहा है यहां पर आप देख सकते हैं और राहु के तूंड़ा。 मार्च को शनी आपकी कुल्णी में आपके चंद्र्मा के उपर-सकी की दूसरी ढहिया शिरू हो जाएगी, गुरू थोड़ा सा आगे निकलेंगे, पंदरा दिन बाद ही लगबग, पंदरा मई को जो है, वो गुरू का गोचर होगा, लगबग डेड़ महीने बाग, गुरू का गोचर होगा, और गुरू आपकी कुलने में चोते भाव में आ रही है, यहां पर एक गोचर आपके लिए शुब हो जाएगा, केतु का, केतु आपकी कुलने में च्छटे भाव में आ जाएगा, यह 29 मई को होगा, और आपकी कुलने में राहु बार्वे चले जाएगे, राहु या केतु दोनों में से एक का गोचर शुब होता है, यहनि ये शुब नहीं मानेंगे, बहुत अशुब भी नहीं मानेंगे आपके लिए, तो इसका असर आपके ओपर क्या होगाउ ये जानने की कोशिश करते हैं आगे, तो जैसे ही शनी गोचर करेंगे आपकी कुणली में चंदर्मा के ऊपर से आ जाएंगे शनी आपकी कुणली में ग्यारवें और बारवें दो भावों के स्वामी होते हैं अपने भाव यानि कि अपनी एक राशी मकर राशी यहां पर जो काउंट हो रही है उस राशी से ये तीसरे चल जाएंगे आए स्थान से समंधित फ़ल अच्छा करेंगे क्योंकि अपनी राशी से तीसरे गोचर करना अच्छा है हलाकि आपके चंद्रबा के उपर से होंगे लेकिन अपनी एक राशी से तीसरे होंगे ये अच्छा है और आपको IK मामले में डैफिनिटली फाइदा जरूर देंगे शनी सब्तम को देखेंगे यदि आप शादी का विचार कर रहे हैं तो चीजें डिले हो सकती हैं क्योंकि यहां पर शनी सब्तम को देखेंगे, सब्तम जो है वो शादी वाला स्थान होता है, पार्टनर्शिप यदि आप करके बिजनस करना चाते हैं, तो वहां पर भी ज़रूर ध्यान से काम करिएगा, क्योंकि सब्तम शनी के प्रभाव में रहेगा, चीजें डिले तो जब गुरू की दृषटी दशम के उपर है और शनी की दृषटी दशम के उपर है, तो यह दशम एक्टिवेट हो जाएगा, शनी समय के कारक है, गुरू ब्लसिंग के कारक है, तो कारभार से समंधित فल यह वो आपको डिफिनेटली अच्छे मिल ले रहे हैं दोनों कि रहों के प्रभाव से आप डेफिनेटली बहुत जो है वो एंज्वाय करेंगे इस चीज़ को और आपको उसका बहुत अच्छा फल भी जरूर देखने को मिलेगा अब यहां पर देखिए राहू बार्वें भाव में हैं और गुरू की दिश्टी बार्वे हो जाएगा तो उसके अच्छे फल डेफिनेटली आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे राहू यहां पर बैठेंगे तो अश्टम को भी देखेंगे अश्टम आपकी सीक्रेसी का भाव होता है आपके सस्वराल पक्षि जो आपको फाइदा मिलता है क्योंकि सब्तम आपके पार्टनर का भाव होता है पार्टनर का दूसरा उसका धन होता है तो अश्टम से सस्वराल पक्षि का धन भी देखा जाता है धन के विचार किया जाता है अश्टम से सीक्रेसी का विचार किया जाता है अश्टम से आपका सडन लोस और सडन प्रोफिट देखा जाता है तो ये बहुत अच्छा ट्रेंगल ली होता है लेकिन चुकि गुरू सुक्तान में है तो सुख जरूर देंगे लाइफ में 2025 आप के लिए गुरू के लिहाज से काफी अच्छा रहने वाला है केतू चुकी बहुत अच्छी प्लेस्मेंट में आ गया है केतू चटे भाव में आ जाएं तो चटा भाव रोगरिन शत्रू का भाव होता है क्योंकि इसका रिजल्ट बहुत इंस्टन्ट होता है ये आते ही असर करते है केतू भी यहाँ पर दश्म को देखेंगे आप देखिए केतू और शनी दोनों दश्म को देखेंगे रहू भी देख रहे है केतु की दृष्टी धर्णस्तान के उपर भी रहेगी और धर्णस्तान के उपर केतु की दृष्टी का मतलब यह है कि वहाँ पर आपको अच्छा फाइदा हो सकता है चुकि गुरू की दृष्टी करमस्तान के उपर है करम बढ़ेगा, कारोबार बढ़ेगा या नोकरी बढ़ेगी, पुजिशन आएगी तो डेफिनेटली इस मामले में भी आपको फाइदा हो सकता है शादी की मामले में जरूर आपको डिले होगा ये थोड़ा सा आपको वीट करवा सकते है लेकिन गुरू चुकी केंदर में है जिनके यहां पर संतान नहीं है उनको संतान का सुख मिल सकता है संतान जो है वो फिफ्थ हाउस से आती है आपकी कुणली में बुद्ध बनते है वैसे फिफ्थ हाउस जो आपकी कुणली में आपकि कुल्ली है वहां पर आपकी कुल्ली में चंद्रमा बनते हैं आपके 5th house के स्वामी तो चंद्रमा जब जब गोचन में गुरू के करेंगे हैं तो केंदर में आना गुरू का अच्छा है संतान का सुख गुरू यहां पर देकर जा सकते हैं यह आपको डेफिनेटली उसका जरूर फाइदा होगा यह जो ग्रह होते हैं पॉस्टिव ग्रह होते हैं यह केंदर त्रिकोंड में अच्छा अफल करते हैं तो गुरू केंदर में होना अच्छा है तीसरे भाव के मकाबले थोड़ी सी बेटर पॉजिशन में आ जाएंगे हाला कि गुरू बेस्ट प्लेस्मेंट में रोगते हैं वो दूसरे पांचवें, साथवें, नोवें और ग्यारवे भाव में होते हैं उनका गोचर वहां से अच्छा होता है चुकि आपकी राशी के स्वामी है राशी के स्वामी होकर सुख सान में बैठ जाना हर तरह का सुख देने का काम याँ पर गुरू करेंगे आपको तो ये आपकी कुन्टली में दुदर पच्चिस में राहू केतू और शनी के गोचर का जो है वो प्रभाव रहेगा तिथिया हमने आपको वैसे बता दी है लेकिन एक तिथिया आप ज़रूर नोट रखिए 29 मार्च से लेकर 29 माई की ये इसलिए सावधानी पूरा थोड़ा सा यहाँ पर ज्यादा चलना है क्योंकि यहाँ पर देखिए यह जो कुंट्रली है लगीवी नदर आ रही है यहाँ पर शनी और राहू एक साथ हो जाएंगे राहू ट्रांजिट करेंगे शनी वहीं पर रहेंगे और शनी और राहू दोनों एक साथ जो है वो रहेंगे लगबग दो महीने 29 मार्च को शनी आगे आ जाएंगे लेकिन राहू वहीं पर रहेंगे राहू फिर आगे निकलेंगे 29 मई को तो दो महीने जब तक शनी और राहू आपकी चंदरमा के उपर से गोचर करेंगे ये थोड़ी सी नेगटिविटी आपको दे सकते हैं इस दुरान किसी के साथ भी कंफ्रिक्ट मत करिये खास दो पाप ग्रहूं का सब्तम को प्रभावित करना अच्छा नहीं है 29 मार्च से लेकर 29 मई तक बाकी जो मीन राशी के जातक हैं अधिकतर जातक जो मीन राशी के हैं उनके उपर शुक्र की महादशा चल रही है बहुत सारे ऐसे जातक होंगे जिनके उपर शुक्र की महादशा लास्ट फेस में होगी बहुत सारे ऐसे जातक होंगे जिनको शुक्र की महादशा शुरू होई होगी और बहुत सारे ऐसे जातक होंगे जो शुक्र के दशासे गुजर जाएंगे इस साल में और उपर सूरे शुरु ओड़ेंगे या कुछ को सूरे शुरु भी हो चुके होंगे तो शुक्र जो है वो मीन राशी में आकर उच्च के हो जाते है शुक्र इस राशी के लिए बहुत important planet है क्योंकि यहाँ पर शुक्र केंदर के स्वामी भी बनते हैं आपकी कुल्ली में जो शुक्र हैं आपकी कुल्ली में तीसरे भाव के स्वामी बनते है और इसके लावा शुक्र आपके लिए अश्टम भाव के स्वाम में बनते हैं तो शुक्र की महातरशा यदि आपकी कुल्णी में शुक्र पीडित हैं तो आप शुक्र की रेमेडिस जरूर करिए Otherwise सुरे की रेमेडिस जरूर करिए सूरे की रेमेडीज अवराल बहुत अच्छी हैं आपके लिए और आपको इसका डेफिनिटली बहुत फ़ल मिलेगा शुक्र की रेमेडीज के तोर पर यदि आप मेरेड है तो आप अपने पार्टनर को कोई ना कोई सर्प्राइज गिफ्ट दीजिए उन्हें कहीं डिनर पे लेके जा सकते हैं बर्डे के दिन पार्टी दे सकते हैं सूट दे सकते हैं पर्फ्यूम गिफ्ट कर सकते हैं उनको सर्प्राइज देना आपके लिए अच्छा है क्योंकि शुक्र मेल चार्ट के लिए वाइफ के कारक होते हैं जितना वाइफ आपकी ख रखिए इससे आपका शुक्र डेफिनिटली अच्छा होता है यदि आप महिला है तो आप अपने आपको थोड़ा सा सजा सवार कर रखिए उससे आपको उसके शुक्र के बहुत अच्छे फ़ल मिलेंगे सूरे की रेमेडी के तोर पर आप जो है वो सूरे को जल दे सकते हैं अम भास्क्रा या नमा का जब पर रवी वार के दिन आप डिशन कर सकते हैं गड़ की तो यह रेमेडी सेभूबолодपे के लिए आप सब खुब काम नहीं आपका दोजरपच्छा हो भगवान से परातना है कि आप जो भी चाहते हैं लाइफ में आपको सारे सुक जो है वो 2025 में हासिल हो इसके साथ ही मुझे दीजिए जाज़त ये वीडियो कैसा लगा इस पर कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए और वीडियो को शेर जरूर करिए और लाइक जरूर करिए